हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं पेपर नंबर 38। इससे पहले हमने 37 पेपर डिस्कस कर लिए। यदि वो वीडियोस आपने नहीं देखे तो आप जाके हमारे चैनल पे टेस्ट सीरीज पे देख सकते हो। यहाँ पे हम 180 टेस्ट सीरीज जो है होने वाला है इसी चैनल पे, जो प्रत्येक सात से आठ बजे के बीच में आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत लगभग चार हज़ार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमारे चैनल पे आपको मिलने वाले हैं। और यदि आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन होना चाहते हो तो कैसे ज्वाइन होना है,
वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन हो सकता है, जहाँ पे आपको दस हज़ार प्लस क्वेश्चंस है, चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे। ये आपका हमारा ऐप है, इसकी लिंक आपको हमारे कमेंट बॉक्स में हमारी टीम के नंबर मिल जाएंगे, वहाँ से इस ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा। यहाँ पे टेस्ट सीरीज प्रतिदिन टेस्ट सीरीज होता है, उसका सभी का पीडीएफ आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगा, जहाँ से आपका एक जनवरी को ये टेस्ट सीरीज स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे डेट वाइज आपको पेपर मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो डेट वाइज यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। डेट वाइज यहाँ पे सारे पेपर दिए हुए हैं। अब तक का थर्टी सिक्स पेपर है वो कंप्लीट हो चुका है। तो थर्टी सिक्स पेपर यहाँ पे पूरा सबका हुआ है। अभी थर्टी सेवन पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं, जो आपको पीडीएफ फॉर्म में इस ऐप पे मिलेगा, ठीक है। साथ ही साथ इस पे आपको एक सौ अस्सी टेस्ट है वो मिलने वाले हैं। प्रतिदिन जो टेस्ट सीरीज होगा जो यूट्यूब पे चलाया जाएगा उस सभी का पीडीएफ आपको इसी ऐप में मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको दस हज़ार प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे। यदि आप हिंदी मीडियम से हैं तो हिंदी मीडियम का आपको सारा मिलेगा, जैसे चैप्टर वाइज यहाँ पे केमिस्ट्री का लगभग दस हज़ार क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ओके। उसी साथ आपका जो है फिजिक्स का और बायोलॉजी का, तीनों का आपको यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज है वो मिल जाएगा। आपको सब चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे। उसके साथ साथ क्विक रिवीजन बुक मिलेगा, जिसमें आपका केमिस्ट्री के शॉर्ट्स नोट्स रहेंगे, फिजिक्स के शॉर्ट्स नोट्स रहेंगे, बायोलॉजी के शॉर्ट्स नोट्स रहेंगे, और साथ ही साथ जो है आपका फिजिक्स का फॉर्मूला बुक भी रहेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे पीडीएफ ओपन अप हो जाएगा, आप इस पर देख सकते हो सारा आपका जो है फॉर्मूला है चैप्टर वाइज रहेगा। देखो पूरे आपको सब चीज़ें रहेंगी जिससे कि आप अपना स्कोर इंक्रीज कर सकते हो। यहाँ पे हर, हर एक चीज़ आपको अवेलेबल मिलेगा जिससे आप अपना स्कोर इंक्रीज कर सकते हो। कौन सा फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें आपको दी हुई है, कौन से चैप्टर से कितना है, ठीक है, सब चीज़ें अवेलेबल है इन और इन सब का जो चार्जेस है वो आपका सब्सक्रिप्शन का चार्जेस है वो नाइन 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 है, ठीक है। जिसे आप ज्वाइन होना चाहते हो तो नीचे आपका कमेंट बॉक्स में हमारी टीम के नंबर है, वहाँ से इस ऐप को कैसे डाउनलोड कर लें उनसे बात कर सकते हैं। यदि आपके और भी डाउट है तो आपको वहाँ से डिस्कस कर सकते हो, और साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना है तो उसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। तो इस तरह से सारा मटेरियल आपको अवेलेबल हो जाएगा और प्रतिदिन आपको जो टेस्ट सीरीज मिलने वाला है उन सब की पीडीएफ है वो आपको हमारे इसी जो है ऐप में आपको मिलेगा। जैसे हमने यहाँ पे दिखा रखा है, इस तरह से सारा आपको जो है ऐप पे मिलने वाला है, ठीक है। तो यदि आपको ज्वाइन होना तो नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में हमारे टीम के नंबर चल रहे हैं, वहां से आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए
चलिए आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी का फुल सिलेबस का पेपर हम डिस्कस करने वाले हैं। हिंदी एंड इंग्लिश बहुत मीडियम में अवेलेबल है। यदि किसी स्टूडेंट्स को हिंदी मीडियम में समझ में नहीं आता तो आप इंग्लिश मीडियम की ओर देख सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एक नंबर क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे।
तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया सेल बायोलॉजी से। यहाँ पे क्वेश्चन है प्लाज्मा झिल्ली का नवीनतम मॉडल कौन सा है। तो ये चार आपको ऑप्शंस दे रखा है, इसमें पूछा गया है नवीनतम झिल्ली मॉडल कौन सा है। तो इसमें जो आंसर आपका जाएगा, तो फर्स्ट में क्या आंसर जाएगा, फर्स्ट में आपका आंसर जाएगा fluid mosaic model, first answer जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है सभी प्लाज्मिडों की संरचना समान होती है क्योंकि वे कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं। तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, इसमें से क्या आंसर जाएगा। तो सेकंड में जो आपको आंसर जाएगा वो फोर्थ आंसर जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे साइक्लोस्केलेटन निम्न प्रकार से बना होता है, तो किससे बना होता है, यहाँ पे आप इंग्लिश मीडियम में भी आप देख सकते हो किससे बना होता है। तो इसमें जो आंसर आपका थर्ड में जो आंसर जाने वाला है वो आपका आंसर जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आपका राइट आंसर जाएगा, फर्स्ट आपका राइट आंसर जाने वाला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फोर्थ क्वेश्चन है एडेनिन है, ठीक है, तो ये क्या है, तो इसमें आपको चार ऑप्शन है, तो प्यूरिन, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड और पायरिमिडिन। तो क्या आंसर जाएगा इसमें, तो फोर्थ में आपका क्या आंसर आने वाला है, तो फोर्थ में आपका आंसर जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। दो मुक्त राइबो न्यूक्लियोटाइड इकाइयां किससे बनी होती है, आपस में किससे जुड़ी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है two free ribonucleotides units are interlinked with, किस बॉन्ड से होती है, hydrogen bond, peptide bond, phosphodiester bond, सहसंयोजक बॉन्ड। तो इसमें जो आपका फिफ्थ में आंसर जाने वाला है वो आपका आंसर जाएगा थर्ड, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो यहाँ पे थर्ड आंसर राइट आंसर जाने वाला है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे एंजाइम के बारे में। तो काफ़ी स्टूडेंट ने एंजाइम पढ़ा होगा, तो यहाँ पे एंजाइम यदि आपने नहीं पढ़ा तो एनसीईआरटी से जाके पढ़ सकते हो। एंजाइम के बारे में यहाँ पे कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं, इसमें पूछा क्या गया है, तो चलिए एक बार हम ध्यान देते हैं। एंजाइम के बारे में निम्नलिखित से कौन सा कथन गलत है, तो गलत कथन यहाँ से पूछा गया है। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने है, तो इसमें से आपका राइट आंसर कौन जाएगा, तो यहाँ पे इसमें से राइट आंसर आपका सिक्स में राइट आंसर जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आपका राइट आंसर जाएगा। इसमें क्या है, एंजाइम अधिकतर प्रोटीन होते हैं लेकिन कुछ लिपिड भी होते हैं, तो ये गलत कथन है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन को। सात नंबर क्वेश्चन में क्या है, कोशिका चक्कर में डीएनए प्रतिकृति कौन सी में होता है, तो यहाँ पे आपको फेज दे रखा है। सेवन्थ में आपको सारो फेज देखा है, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट इधर रीड कर लें। तो इसमें से क्या आंसर जाएगा आपका, तो यहाँ पे आपका जो आंसर जाने वाला है वो सभी स्टूडेंट्स को पता है कि इसमें आंसर थर्ड जाएगा, एस फेज। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिनेप्सिस इनके बीच होता है, तो किनके बीच होता है, तो यहाँ पे भी आपके सामने चार ऑप्शन है, तो इसमें से क्या आपका राइट आंसर जाएगा, एट में आपका राइट आंसर जाने वाला है फर्स्ट, दो समझात गुणसूत्र। नेक्स्ट हम बात करेंगे नाइन्थ नंबर क्वेश्चन को।
पौधों का रंध्र किसके कारण खुलता है? तो ये भी आपको इजी क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। ओके, तो यहाँ पे आपका नाइन्थ में क्या आंसर जाने वाला है? नाइन्थ में आपका आंसर जाएगा फोर्थ, फोर्थ आपका नाइन्थ आंसर जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट है दसवें क्वेश्चन को, सी फोर चक्कर की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो यहाँ पे ये भी आपका एनसीईआरटी में दिया है, तो इसमें भी आपका राइट आंसर क्या जाने वाला है? तो दस में आपका राइट आंसर क्या जाएगा? टेंथ में आपका राइट आंसर जो जाने वाला है वो आपका राइट आंसर जाने वाला है, ठीक है, क्या आंसर जाएगा? सेकंड आपका राइट आंसर जाने वाला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इलेवन क्वेश्चन, इलेवन नंबर क्वेश्चन का, हीमोफीलिया है। तो हीमोफीलिया क्या है? तो यहाँ पे आपके सामने दो चार ऑप्शन है, उसमें से आपको एक राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर जाएगा, देखो यहाँ पे सारे ऑप्शंस देख सकते हो, तो ग्यारह में आपका राइट आंसर आने वाला है फर्स्ट, बोथ ए और बी, ठीक है। तो यहाँ पे बोथ ए और बी मतलब दूसरा और तीसरा आंसर इसमें से सही जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे बारह नंबर क्वेश्चन को, रक्त कोशिकाएँ किससे बनी होती है? यहाँ पे रॉयल डिजीज भी है और मॉस्किटो हैविंग ये भी है आपका, ठीक है, युक्त मच्छर भी है। तो इसके, इसको दोनों ऑप्शन सही है, तो इसमें जाएगा आपका आंसर बी और सी। यहाँ पे ए और बी लिख रहा है, उसमें लिखना है आपको बी और सी आपका राइट आंसर जाएगा। ओके, तो ये क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे बारह नंबर क्वेश्चन का, रक्त कोशिकाएँ किससे बनी होती है? तो किससे बनी होती है? Blood capillaries are made by, तो मेड ऑफ किससे बनी होती है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन है कनेक्टिव टिश्यूज, ठीक है, endothelium, endothelium, connective tissues, muscles, fibres, endothelium, ठीक है। तो आपको बहुत सारे ऑप्शन, चार ऑप्शन थे, इसमें से आपको एक राइट आंसर चुनना है। तो इसमें जो बारह में आपका राइट आंसर जाएगा वो आपका थर्ड राइट आंसर जाएगा। ओके, केवल एंडोथीलियम, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड आंसर आपका राइट आंसर जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, थर्टी नंबर क्वेश्चन को, रक्त कैंसर के नाम जिससे जाना जाता है। यदि किसी किसी पेशेंट्स को रक्त कैंसर है, ठीक है, ब्लड कैंसर है, तो किसके नाम से जानी जाएगी? तो यहाँ पे आपको जो आंसर जाएगा थर्टीन में, वो आपका सेकंड आंसर जाएगा, लुकेमिया, सेकंड आंसर आपका जाएगा। ओके, ये क्लियर हो गया। अब हम बात करेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन से, ये जेनेटिक्स से क्वेश्चन है, यहाँ पे दे रखा है, इंग्लिश मीडियम को इसको पढ़ने के लिए जाएं तो यहाँ पे आपका राइट आंसर फोर्टीन में क्या आएगा? यहाँ पे क्या पूछा है, रक्त समूह के ए बी ओ प्रणाली में यदि दोनों एंटीजन मौजूद है लेकिन कोई एंटीबॉडी नहीं है तो व्यक्ति का रक्त समूह क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे आपका सिंपल सा क्वेश्चन है और सिंपल सा इसका आंसर है। तो यहाँ पे ब्लड ग्रुप कौन सा होना चाहिए उसका? तो यहाँ पे फोर्टीन में आपका आंसर जाएगा ए बी, फर्स्ट आंसर यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का हम बात करेंगे, मानव पिछले मस्तिष्क से तीन भाग होते हैं जिसमें से एक कौन सा होता है? तो ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और इसमें राइट आंसर आपका फिफ्टीन में क्या जाएगा? तो फिफ्टीन में जो आपका राइट आंसर जाने वाला है वो आपका राइट आंसर जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आपका राइट आंसर जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, मेलाटोनिन का उत्पादन कहाँ से होता है? तो ये भी आपके सामने चार जो है ऑप्शंस है और इसमें बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो सिक्सटीन में जो आपका आंसर जाएगा वो थर्ड आंसर जाएगा। क्या आंसर जाएगा? थर्ड आंसर आपका जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और एक ऐसा ही क्वेश्चन है, हमारे शरीर की चौबीस घंटे दैनिक लय काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है। नींद जागरण जगने हार्मोन द्वारा नहीं तो किस हार्मोन द्वारा होता है? तो सेवनटीन में आपका क्या आंसर जाएगा? तो सेवनटीन में आपका आंसर जाएगा थर्ड। क्या आंसर जाएगा? थर्ड आंसर आपका राइट आंसर जाएगा, मेलाटोनिन। तो यहाँ पे सेवनटीन में आपका क्या आंसर जाएगा? थर्ड आंसर यहाँ पे जाने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, ब्लास्टोपोर है। तो ब्लास्टोपोर क्या है? तो इसमें भी आपके चार ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पे आपके क्या आंसर जाएगा? तो अठारह में जो आपका राइट आंसर जाने वाला है वो आपका जाएगा फोर्थ आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। नाइनटीन नंबर, दोहरा डबल फर्टिलाइजेशन is characterised of, किसकी विशेषता है, ठीक है। तो इसमें डबल फर्टिलाइजेशन किसमें होता है? तो आपको सामने चार ऑप्शंस हैं और इसमें से जो एनसीईआरटी के लाइन है और इसमें जो आपका राइट आंसर जाने वाला है वो आपका राइट आंसर जाएगा उन्नीस में, सेकंड आपका राइट आंसर जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, कॉर्पस ल्यूटियम की वृद्धि किसके द्वारा प्रारंभ की जाती है, ठीक है। The growth of the growth of corpus luteum in institute by, ठीक है, किससे होती है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन है, प्रोलेक्टिन, ओके, और ह्यूमन आपका ल्यूटिनाइजिंग हार्मोनिंग हार्मोन। तो चार ऑप्शन में से क्या आंसर आएगा? तो आपको चौथा ऑप्शन आपको हिंदी में इधर मिल, आपको नहीं दिख रहा, तो आप एक बार इंग्लिश मीडियम में देख लीजिए। और लास्ट और जो ऑप्शन है वो है फोर्थ में यहाँ पे एफ एस एच, ओके। तो ये आपका इसमें से क्या आंसर जाएगा चारों में से? तो ट्वेंटी में आपका आंसर जाने वाला है वो आपका फर्स्ट आंसर जाएगा, luteinizing hormone L H, L H hormone यहाँ पे सही आंसर रहेगा, ओके। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। हमने यहाँ पे कितना क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जिसमें से आपको आई होप समझ में आएगा। और सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड हैं जो आपकी एम्स में बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल एग्जाम के लिए पूछे जाएंगे। टेस्ट सीरीज कैसे ज्वाइन होना है वो मैंने बता दिया है। यदि आपको स्टूडेंट ज्वाइन होना चाहते हो, जहाँ पे आपको एक सौ अस्सी टेस्ट प्लस दस हज़ार प्लस क्वेश्चंस आंसर सॉल्यूशन सब चीज़ मिलेगा। Short notes quick revision book मिलेंगी, जिससे आप अपना रिवीजन है वो फटाफट कर सकते हो, एक स्कोर इंक्रीज करके एक अच्छी AIIMS में एडमिशन ले सकते हो। और साथ ही साथ ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। तो जल्दी से जाइए, कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।